आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज नईदिल्ली में केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो के हीरक जयंती समारोह का उद्घाटन किया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने सीबीआई के अठारह अधिकारियों को विशिष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति का पुलिस पदक प्रदान किया। प्रधानमंत्री ने ब्यूरो के तीन अधिकारियों को सर्वोत्कृष्ट अन्वेषण अधिकारी के स्वर्ण पदक से भी सम्मानित किया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने शिलांग, पुणे और नागपुर में सीबीआई के नवनिर्मित कार्यालय परिसरों का भी उद्घाटन किया। उन्होंने केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो के हीरक जयंती समारोह के सिलसिले में स्मारक डाक टिकट और स्मारक सिक्का भी जारी किया। प्रधानमंत्री मोदी ने सीबीआई के ट्विटर हैंडल का भी उद्घाटन किया। देश के कुछ राज्यों में वैश्विक महामारी कोविड नाइन्टीन के प्रकरण में वृद्धि को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार द्वारा अप्रैल माह में दस और ग्यारह अप्रैल को पैन INDIA मॉक ड्रिल का आयोजन किया जा रहा है। इसमें अस्पतालों में बिस्तर क्षमता, आइसोलेशन बेड, ऑक्सीजन युक्त आइसोलेशन बेड, आईसीयू और वेंटिलेटर सहित बेड की नियत संख्या की उपलब्धता सुनिश्चित करना है। इसके अलावा परीक्षण क्षमताओं में कोविड परीक्षण प्रयोगशालाओं की संख्या और क्षमता, आरटीपीसीआर और आरएटी किट की उपलब्धता, परीक्षण उपकरण और रिएजेंट की उपलब्धता को सुनिश्चित करना है। स्वास्थ्य विभाग ने इस संबंध में सभी कलेक्टर, मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी और अस्पताल के सिविल सर्जन को आवश्यक निर्देश जारी किए हैं। केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय के सचिव इंदिवर पांडेय कल सतना प्रवास पर रहे। इस दौरान उन्होंने जिला मुख्यालय में स्थापित सेवा भारती के मातृछाया शिशु गृह और धवारी स्थित वन स्टॉप सेंटर सखी का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान केंद्रीय सचिव पांडेय ने मातृछाया शिशु गृह और वन स्टॉप सेंटर की सेवाओं और व्यवस्थाओं पर संतुष्टि व्यक्त की। विजिटर बुक में उन्होंने दोनों संस्थाओं के कुशल संचालन पर सराहना की और टिप्पणी भी दर्ज की। इंडियन प्रीमियर लीग में आज शाम साढ़े सात बजे चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में चेन्नई सुपर किंग्स का मुकाबला लखनऊ सुपर जायंट्स से होगा। बेंगलुरू के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में कल रात हुए मुकाबले में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरू को मुंबई इंडियंस पर आठ विकेट से शानदार जीत मिली। इससे पहले एक अन्य मुकाबले में हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में राजस्थान रॉयल्स ने सनराइजर्स हैदराबाद को बहत्तर रन से हरा दिया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सभी जिला कलेक्टर्स को परंपरागत प्राचीन कुओं और बावड़ियों को चिन्हित कर सूची बनाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कल कहा कि जिन कुओं और बावड़ियों को बिना भरे कवर कर दिया गया है, उनके प्रति विशेष सतर्क रहें।
संसद के दोनों सदनों की बैठक दोपहर दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। लोकसभा की बैठक भारतीय जनता पार्टी के सांसद गिरीश भालचंद्र बापट को श्रद्धांजलि देने के बाद स्थगित की गई, जबकि राज्यसभा की बैठक अदाणी ग्रुप मुद्दे को लेकर विपक्षी दलों के निरंतर विरोध प्रदर्शन को देखते हुए स्थगित की गई। श्री बापट का हाल ही में निधन हो गया था। प्रदेश में आज से मौसम का मिजाज गर्म रहेगा। अधिकांश शहरों में धूप तपेगी, जिससे तापमान में बढ़ोतरी होगी। लेकिन चार पांच अप्रैल को फिर से मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। भोपाल में चार अप्रैल को हल्की बारिश की संभावना है। वहीं इंदौर, ग्वालियर, नर्मदापुरम, रीवा, चंबल, उज्जैन संभाग में बादल छाए रहेंगे। वहीं पश्चिमी विक्षोभ के असर के चलते राजधानी भोपाल में चार अप्रैल को हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। मौसम विभाग ने तीन अप्रैल को गर्मी का असर रहने की बात कही। वहीं चार अप्रैल को बादल के साथ हल्की बूंदाबांदी भी होगी। पांच अप्रैल को भी मौसम बदला हुआ रहेगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। शिवपुरी जिले में कला पथक दल द्वारा जनपद करैरा के ग्राम पंचायत सलैया के प्रांगण में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना का प्रचार प्रसार किया गया। विदिशा में आरएडीएस योजना के तहत किसान उद्योगों के साथ ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में आम जनता को बिना रुकावट निरंतर बिजली प्रदान करने के लिए दो सौ इक्यासी करोड़ रुपए की लागत के अधोसंरचना से जुड़े कार्यों की टेंडर प्रक्रिया पूरी हो गई है। इंदौर में समर्थन मूल्य पर गेहूं खरीदी निरंतर की जा रही है। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।